प्यारे बच्चों, हिंदी विषय की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम रचनात्मक लेखन यानी कि क्रिएटिव राइटिंग करेंगे। बच्चों, आज हम सीखेंगे चित्र वर्णन क्या होता है और इसे लिखते समय किन बातों का ध्यान रखा जाता है। चित्र वर्णन यानी कि अंग्रेजी में पिक्चर कंपोजिशन। किसी चित्र को देखकर उससे संबंधित मन में उठने वाले भावों को अपनी कल्पना शक्ति के माध्यम से अभिव्यक्त करना ही चित्र वर्णन कहलाता है। सरल शब्दों में कहा जाए तो किसी भी चित्र को देखकर आपके मन में जो विचार आते हैं, उनको आप किस तरह अपनी कल्पना का प्रयोग करते हुए लिखते हैं, उसे ही चित्र वर्णन कहते हैं। चित्र वर्णन कैसे किया जाता है? सबसे पहले चित्र को ध्यान से देखिए, फिर यह लिखिए कि वह कहाँ का चित्र है, यानी वह किसी पार्क का चित्र है, किसी विद्यालय का चित्र है इत्यादि। फिर उसमें यह लिखा जाता है कि चित्र में आपको कौन-कौन और क्या-क्या दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपको यह लिखना होता है कि चित्र में जो लोग हैं वो लोग क्या कर रहे हैं या चित्र में क्या हो रहा है। कुछ बातें ध्यान में रखने वाली यह है कि भाषा सरल और स्पष्ट होनी चाहिए और शब्द सीमा का ध्यान रखना चाहिए। एक निश्चित क्रम से वर्णन करना चाहिए, हर चीज़ के बारे में बताना चाहिए, व्यर्थ की बातें नहीं लिखनी चाहिए, यानी कि कोई कहानी आपको नहीं लिखनी है। बच्चों, यह चित्र आपको उदाहरण के लिए दिया गया है, इसे आप ध्यान से देखिए। चलिए अब इस चित्र का वर्णन करते हैं। यह चित्र समुद्र के किनारे का है। यहाँ सभी बच्चे अलग-अलग तरह से मज़े कर रहे हैं। दो बच्चे नाव में बैठकर समुद्र में घूम रहे हैं। एक लड़का गेंद से खेल रहा है। दो बच्चे मिलजुल कर मिट्टी का किला बना रहे हैं। देखा बच्चों, चित्र वर्णन करना कितना आसान है। चलिए अब हम लोग चित्र वर्णन करते हैं।